नमस्कार, उत्राखन साइन्स एजुकेशन रिसर्ट सेंटर में आप सभी का स्वागत है। योसर्क राज्य में प्रध्योग्य की आधारित, विज्ञान शिक्षा, सुलब करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तक्नीकी युग में शिक्षा पद्दती में सम्यक बदलाव की आवशक्ता को ध्यान में रखते हुए, शिक्षा के सभी स्तरों तक ICT के समावेश से और विशेशग्यों के माध्यम से विक्सित, इकंटेंट, सुदूर, छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि इकंटेंट एक मुल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मक्ता में वृध्धी करने में सहायक होगा। धन्यवाद। चलिए आईए इस वीडियो में हम लोग वृत विश्वास के बारे में अपने सारे कॉंसेप्स को रिवाइस करें। और एक बार ये देखते हैं कि हमारे पास अगर एक वृत है और एक रेखा है तो उनके बीच में किस तरीके का संबंद हो सकता है। तो यहाँ पे मेरे पास एक रेखा है और आप देख सकते हैं कि या तो ये रेखा ऐसी हो जो कि इस वृत से संबंदती ना हो। तो आप देख पारे हैं कि ये रेखा अलग है और ये वृत अलग है। एक हमारे पास ये भी हो सकता है कि ये जो यहां पर आपके पास रेखा है ये इस वृत को दो बिंदूओं पर प्रतिछेद करें ऐसी रेखा जो कि एक वृत को दो बिंदूओं पर प्रतिछेद करती है उसे हम कहते हैं छेदक हम इसे क्या कहेंगे इस वृत की एक छेदक अब आप देखिए कि हमारे पास ऐसी भी एक रेखा हो सकती है जो कि सिर्फ इस वृत को कहीं पर इस पर्ष करें सिर्फ एक जगा ये रेखा इस वृत को इस पर्ष कर रही है और इसलिए हम इसे बोलेंगे इस पर्ष रेखा क्या कहींगे हम इसे इस पर्ष करने वाली रेखा जिसको हम बोलते हैं इस पर्ष रेखा और इसे हम टांजेंट कहते हैं अगर हम ठेदर की बात करें तो इसको हम कहते हैं सेकेंड और पहला जो मैंने आपको यहाँ पे केस बताया था तो यहाँ पे हम कह देंगे कि यह रेखा जो है वो इस वृत के लिए इस वृत के लिए एक अप्रतिछेदी रेखा है जिसका इस वृत से कोई भी संबन नहीं है अब यहाँ पे इस जो विशे में इस चाप्टर में हमारे लिए सबसे जरूरी है इन इसपर्ष रेखाओं के बारे में जानना तो सबसे पहली बार हमने ये देखी कि अगर हमारे पास कोई इस पर्ष रेखा है तो वो एक वृत को सिर्फ एक ही बिंदू पर प्रतिछेद करेगी तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि जो इस पर्ष रेखा है वो सिर्फ एक ही बिंदू पर प्रतिछेद करेगी तो ये एक बिंदू यहाँ पे P हो गया दूसरे शब्दों में हम ये भी कह सकते हैं कि इस पर्ष रेखा एक छेदक रेखा है या फिर छेदक रेखा का एक विशिष दशा है जहां पर इसकी जो दोनों ये बिंदू हैं ये संपाती हो जाएं या फिर हम कहलें कि जो भी यहाँ पे हमारे पास यहाँ पे संगत जीवा होगी मतलब इसके corresponding जो यहाँ पे chord होगी A-B अगर हम इसके point A-B दोनों को एक ही जगा पे consonant करा दें तो एक छेदक रेखा को हम कह सकते हैं कि वो इस पर्ष रेखा बन गई तो इसलिए जो दूसरी जरूरी बात हमारे पास इस पर्ष रेखा की है वो यह कि किसी वृत की इस पर्ष रेखा छेदक रेखा की एक विशिष्ट दशा है जब संगत जीवा के दोनों सिरे संपाती हो जाएं और मैंने आपको बताया कि कैसे वो दिखेगा यहां पे हम एक और बात जो कि बहुत ही जादा जरूरी है वो समझ लेते हैं कि अगर आप किसी इस पर्ष रेखा की बात कर रही है और आप यहां पे उस बिंदू को देख रही है जहां पे वो इस पर्ष रेखा वृत को इस पर्ष कर रही है तो उस बिंदू पे अगर आप एक तृज्या बनाएं इस वृत की तृज्या तो आप बनाई सकते हैं यह बात हमें पता है कि वृत की तृज्या क्या होती है उसके केंद्र से आप अगर उसके परिधी पे किसी भी बिंदू को जोड़ दें तो हमें क्या मिल जाएगी एक पे तरिज्या और इस पर्ष रेखा आपस में कैसी हो जाएंगी सम कॉन बनाएंगी और इसलिए हम कहेंगे कि इस बिंदू पे पर इस पर्ष रेखा के उपर यह जो तृज्या है वो लंब होगी कि हमने तीन बातें यहां पर पढ़ी जो कि इस पर्ष रेखा को समझने के बहुत ही जरूरी है मैं फिर से बता दूं कि इस पर्ष रेखा वृत को सिर्फ एक ही बिंदू पर इस पर्ष करेगी इस पर्ष रेखा को छेदक रेखा का एक विशिस्ट रूप कहा जा सकता है जहां पे जो भी संगत जीवा है उसके दोनों से रोकों हम गहें की संपाती हो और तीसरी और काफी जरूरी बात यहां पे कि अगर हम एक स्पर्ष रेखा और इसके स्पर्ष होने वाले बिंदू की बात करें तो यहां पे अगर हम एक त्रिज्या बनाएंगे तो वो त्रिज्या इस संपाती बिंदू पे क्या हो जाएगी? लंब हो जाएगे अब ये तो बात हमने समझी कि अगर हमारे पास जो ये बिंदू है वो इस वृत पर ही बन रहा है मगर आईए चलिए हम एक और यहाँ पर दशा देखें और इस दशा में अब हमारे पास जो ये बिंदू है जिससे हम इस पर श्रेखाई बनाना चाह रही हैं वो इस वृत के बाहर है तो ऐसी दशा में आप ये देख सकते हैं कि ये जो बिंदू है इस से हम इस वृत पे दो इस पर श्रेखाई बना पाएंगे एक इस तरह और डूसरी इस तरह तो क्या हमें समझ में आया कि अगर हमारे पास एक बिंदू वृत की परीधी के बाहर है तो आप यहां पे दो बना पाएंगे क्या इस पर्श रेखाई और माल लेते हैं कि ये रेखाई जो हैं वो इस पर्श कर रही हैं इस वृत को T1 और T2 बिंदू दो अब यहां पे फिर से हमारे पास कुछ जरूरी बिंदू हैं जो हमें ध्यान रखने हैं जब हम इन दोनों इस पर्श रेखाऊं की बात करें जो की एक बिंदू से बन रही है जो की इस वृत के बाहर है तो सबसे पहली बात तो यह कि अगर हम P T1 रेखा की लंबाई की बात करें और P T2 रेखा की लंबाई की बात करें तो मैं आपको बता दूं कि यह दोनों रेखाएं जो हैं वो बराबर ही होंगी तो हमें क्या पता चला कि इस पर्श रेखा की लंबाई अगर हम बना रही हैं वो एक बाहर के बिंदू से एक वृत पे तो हमेशा उसकी लंबाई बराबर होगी और दूसरी बिंदू ये कि अगर आप यहां पे इस दोनों ही बिंदूओं को इसके केंद्र से जोड़ दें तो फिर हमारे पास जो ये रेखा O-P आएगी तो मैं इसे एक दूसरे रंग से यहां पे दिखा देती हूँ कि अगर आप इस रेखा O-P की बात करें तो ये O-P जो है वो कौण T1, P, T2 का अर्धक होगा मतलब आपके पास जो O-P है वो कौण कौण सा कौण जो कौण इन दोनों इस पर्ष रेखाओं के बीच में बन रहा है T1, P, T2 इसका अर्धक होगा अर्धक मतलब दो बराबर हिस्सों में बातने वाली रेखा तो इसलिए O-P जो है वो कौण T1, P, T2 का अर्धक होगा तो हमने यहाँ पे दो जो जरूरी बात थी वो क्या पढ़ी कि अगर हमारे पास एक बिंदू वृत के बाहर है और हम उस बिंदू से इस वृत पे इस पर्ष रेखाओं बनाते हैं तो हम दो ही इस पर्ष रेखाओं बना पाएंगे और उन दोनों इस पर्ष रेखाओं की जो लंबाई है वो बराबर होगी दूसरी बात हमने देखी कि अगर हम इन इस पर्ष रेखाओं की जो समपाती बिंडू है उसको केंद्र से जोड़ दे और इस केंद्र को हम इस बिंडू से जोड़ दे जहां से हमने इस पर्ष रेखाएं कीची थी तो जो आपको ये रेखा ओपी मिलेगी वो जो दोनों इस पर्ष रेखाओं के बीच का कोण है उसका अर्धक होगा तो चलिए आईए अब हमने जो भी यहां पे कॉंसेप्ट थे वो समझ लिए अच्छे से अब हम इसके वाधारत इसके उपर आधारत कुछ प्रशनों का हल करें तो चलिए आईए पहला प्रशनों देख लेते हैं एक वरित एक त्रिबुझ की बुझा B C को और विस्तारित बुझाओं A B और A C को क्रमशा P Q R बिंदूओं पर इसपर्श करता है सिद्ध कीजिये की AQ की लंबाई बराबर हो जाएगी परिमाप ABC का क्योंकि AB और BC और C AC का जो योगफल है वो परिमाप हो जाएगा त्रिभुज ABC का और उसका आधा तो हमारे पास जो यहाँ पे एक डाइग्राम बनेगा वो कुछ इस तरह से होगा यहाँ पे हमें फिगर से क्या दिख रहा है कि एक त्रिभुज है ABC और इसकी बुज़ा BC पर एक वृत स्पर्ष कर रहा है किस पर? पॉइंट P पर और जो विस्तारित बुज़ाएं AB और AC है उस पर कहां कहां यह स्पर्ष कर रहा है Q और R पर और हमें सिद्ध करना है AQ की जो लंबाई है वो आधी है इन तीनों की लंबाई के योगफल की तो चलिए आएए इस प्रशने का हल करने का प्रयास करें और यहाँ पे जो हमें सिद्ध करना है वो है AQ की लंबाई तो AQ को मैं ऐसा कह सकती हूँ कि AQ जो बराबर हो जाएगा आधे और 2 AQ के मैंने कुछ नहीं सिर्फ AQ में 2 का भाग और गुड़नफल कर दिया अब AQ को अगर मैंने 2 AQ लिखा है तो इसका आशा यह है कि मैं AQ प्लस AQ भी लिख सकती हूँ और यह तो मैंने सिर्फ यहां पे अपने सोच करके कर लिया कि यहां पे जो मुझे यहां पे 2 तरफ पद दिया गया था उसको मैं किस तरहां से कुछ थोड़ा बढ़ा के लिख लिख लिए अब यहां पे आप देख सकते हैं कि जो भी मेरे पास AQ का मान होगा वो ही A-R का मान होगा और कारण क्या है कि AQ और A-R दोनों बाहर की बिंदू A से बनने वाली इस पर्ष रेखाए हैं तो ऐसा करते हैं कि एक AQ को तो AQ ही रहने देते हैं और दूसरे AQ को बदल करके हम A-R लिख देते हैं फिर आगे की और बढ़ते हुए यहां पर आप देखिए आपको जो सिद्ध करना था वहां पर आपको दाइन तरफ A, B, B, C और A, C मिल रहा है और अभी आपके पास जो यहां पर विखती आई है उसमें आप AQ और A-R मिल रहा है तो आईए हम इस फिगर से यह देखें कि A-Q का मान क्या होगा A-Q जो है वो है A, B और B-Q के बराबर आप देख सकते हैं कि A-Q है A, B और B-Q के बराबर और उसी तरह से A-R है A-C और C-R के बराबर अब फिर से हम एक बार मेल कराते हैं कि हमें क्या सिद्ध करना था तो जो सिद्ध करना था उसमें हमारे पास A-B था वो हमें यहां मिल गया उसमें यहां पे A-C था वो भी हमें यहां पे मिल गया और उसमें यहां पे B-C है वो हमें यहां नहीं मिल रहा है और हमें यहाँ पे दो अत्रिक्ट पद मिल रहे हैं जो की हैं BQ और CR और अगर आप इस figure में देखें तो BQ है ये और CR है ये तो अब हमें किसी तरह से इसको बदल करके किस रूप में लाना है जिससे हमें यहाँ पे BC मिल जाए तो आएए पहले हम जो हमारे पास सही पद हैं उनको लिख लें और जो अत्रिक्ट पद हैं आएए अब उनको हम एक बार अलग रंग से यहाँ पे लिख लेते हैं कि BQ और CR जो है वो मुझे नहीं चाहिए वो अत्रिक्ट आ रहा है अब आप देखिए कि BQ का मान जो है वो इस फिगर से BP के बराबर हो जाएगा और कारण यह है कि आप देख पा रहे हों तो यह BP और BQ जो है वो एक बहर का जो बिंदू है भी उससे बनने वाली दो इस पर श्रेखाएं हैं इस वृत पे और इसी प्रकार आप अगर CR को देखें तो CR और CP की भी लंबाई बराबर हो जाएगी क्योंकि CP भी एक बाहर की बिंदू C से बनने वाली दो इस पर श्रेखाएं हैं तो हमारे पास यहां पे आगया हाफ AB प्लस AC और मैंने रूप बदल के BQ का BP लिख लिए और CR का CP लिख लिख लिए और अब ये बात समझना काफी असान बात है कि BP और CP का योगफल फिगर से क्या होगा तो आएए AB हमारे पास जो था वो हमें चाहिए ही AC हमें चाहिए ही और BP जो कि ये है और CP जो कि ये है इनका योगफल BC होगा तो ये जो है मुझे जो दाई तरफ दिया गया अभिवेक्ति था उसके बराबर है और इसलिए हम कह सकते हैं कि सिध्धी करण होगा या हमने सिध्ध कर दिया यहां पे जो मैं यह कह सकूँ कि मूल रूप पे जो मैंने concept व्यूस किया है वो यह है कि अगर आपके पास कोई भी एक बाहर का बिंदू है और एक वृत पे आप इस पर शरेखाएं खीचती हैं तो उनका मान जो है वो बराबर होगा उनकी लंबाई बराबर होगी AQ कमान AR के बराबर BQ कमान BP के बराबर और CP कमान CR के बराबर चलिए आईए एक और प्रशने देख लेते हैं त्रिभुज ABC बिंदू PQR पर एक चक्र बैठक का निर्मान करता है तो यहां पे जो हमें इस statement दिया गया है उसका आशे यह हुआ कि हमारे पास कोई एक वृत है और एक हमारे पास जो त्रिभुज है वो कैसा है जो कि इसका चक्र बैठक का निर्मान करता है मतलब यहां पे वो circumscribe कर रहा है इस circle या फिर कहलें कि वो एक चक्र बैठक का निर्मान कर रहा है इस वृत के और और क्या कहा जा रहा है कि इस त्रिभुज का नाम ABC है तो मैं यहाँ पे ABC लिख देती हूँ और जिन बिंदूओं पे वो इस पर्ष कर रहा है वो है PQR मैं इस तरहां से लिख लेती हूँ यदि AP का मान हमें कितना गिवन है 4 cm PB का मान हमें 3 cm गिवन है और AC का पूरा मान हमें कितना दिया गया है 11 तो हमें ये पूछा गया है कि BC का मान कितना है तो हमें ये निकालना है कि ये मान कितना है तो चलिए आएए ये देखते हैं कि हमें क्या निकालना है तो हमें निकालना है BC और BC को अगर हम यहाँ फिगर से देखें तो वो हो जाएगा BQ और QC लंबाईयों का योगफर और अगर आप यहाँ figure से देखें तो एक वृत पे एक बाहर का बिंदू B है जो की BP और BQ दो इस पर्शने खाएं बना रहा है तो हम BQ को BP भी लिख सकते हैं और इसी प्रकार आप QC को CR भी लिख सकते हैं क्योंकि C जो है एक बाहर का बिंदू है जिससे C, R और CQ दो इस पर्श रेखाएं इस वृत पे बन रही है अब BP का मान तो हमें तीन मिल गया और CR का मान देखें क्या होगा तो अगर हम इस figure से देखें तो CR जो है वो सीधा-सीधा AC में से अगर आप AR हटा दें तो आपको मिल जाएगा मैंने क्या किया कि ये जो CR है वो पूरा AC में से आप AR हटा दें तो मिलेगा और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि AC का मान 11 है और AR का मान अब हम कैसे निकालें तो फिर से हम ये देख पा रहे हैं कि A बिंदू की अगर बात की जाए तो इससे AP और AR दो बराबर ही इस पर्ष रेखाए हैं तो AR की जगा हम AP लिख सकते हैं अब यहाँ पे 3 और 11 का योगफल 14 हो गया और AP का मान हम देख सकते हैं कि फिर से 4 दिया गया है तो अगर हम 14 में से चार को घटाएंगे तो हमें 10 मिलेगा और इस प्रकार हम कह सकते हैं कि BC का जो मान है जो कुल मान है वो 10 cm है और इसकी लंबाई 10 cm ही होगी तो बहुत ही अच्छा रोचक प्रशन था और यह परिक्षा के दिश्टिकोंट से बहुत जरूरी प्रशन है और यहां पर भी मैंने जो एक basic concept यूश किया वो यह कि अगर आपको एक बाहर की बिन्दू लेंगे और उससे दो इस पर्श रेखाएं बनाएंगे तो उन दोनों ही इस पर्श रेखाओं कि जो भी आपके पास लंबाई होगी वो बराबर आएगी मुझे आशा है मैंने इस वीडियो में आपको जो भी बाते बताएं आपको अच्छे जो समझाएं